हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे कारक चैप्टर। देखिए, कारक के हम इसमें बहुत सारे टाइप्स भी होते हैं तो कारक एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है तो इसे समझना बहुत ज़रूरी है तो आप एक बार ध्यान से इसे पढ़िएगा। स्टार्ट करते हैं कारक चैप्टर में क्या बोला है, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के दूसरे शब्दों, विशेष रूप से क्रिया के साथ जाना जाए। क्या मतलब है इसका? मतलब संज्ञा और सर्वनाम का किसी का कोई, कोई कुछ ना कुछ ऐसे शब्द होंगे या ऐसे चिन्ह होंगे जिनकी वजह से आपको ये दिख जाएगा कि संज्ञा या सर्वनाम का जो संबंध है वो वाक्य के किसी दूसरे शब्द के साथ हो रहा होगा या फिर विशेष रूप से क्रिया के साथ हो रहा होगा, तो उसे हम क्या कहते हैं? कारक कहते हैं। हिंदी में कितने कारक होते हैं? आठ कारक होते हैं। तो आपको ये याद रखना पड़ेगा कि हमारे जो हिंदी में है वो कितने कारक होते हैं? आठ कारक होते हैं। और कारकों के बोध के लिए संज्ञा या सर्वनाम के आगे जो प्रत्यय लगाए जाते हैं, प्रत्यय का मतलब यहाँ से है चिन्ह लगाए जाते हैं, उन्हें व्याकरण में क्या कहते हैं हम? विभक्तियाँ कहते हैं। अभी आप आगे पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि चिन्ह किन्हें कहा गया है। कुछ लोग विभक्ति को परसर्ग भी लिखते हैं। हिंदी कारकों की विभक्तियों के चिन्ह इस प्रकार है। तो पहले तो आपको ये समझना जरूरी है कि कारक क्या होता है, ठीक है। तो आप क्लियरली इसकी डेफिनेशन को समझिए कि संज्ञा या सर्वनाम के जिससे, जिस रूप से, मतलब कोई ऐसा हमारा संज्ञा या सर्वनाम होगा जिसका संबंध क्या हो रहा होगा, क्रिया के साथ हो रहा होगा या किसी दूसरे शब्दों के साथ हो रहा होगा। तो जो संबंध बताने के लिए या संबंध को दिखाने के लिए हम कुछ चिन्हों का प्रयोग करते हैं, तो उन चिन्हों को हम प्रत्यय भी कह देते हैं और व्याकरण में उन्हें क्या कहते हैं, विभक्तियाँ कहते हैं। कुछ लोग विभक्ति को परसर्ग भी कहते हैं, तो उन्हें क्या कहेंगे हम, कारक कहेंगे। तो अब देखते हैं हम कारक कितने प्रकार के होते हैं और इनके चिन्ह क्या-क्या होते हैं। सबसे पहले देखिए कारक के हम सिर्फ चिन्ह और यही जान लेते हैं, उसके बाद इसकी डिटेल्स पढ़ेंगे। कारक मतलब विभक्ति या फिर परसर्ग। अब सबसे पहले हमने बोला था आठ हैं, तो उसमें सबसे पहला कौन सा आता है, कर्ता। कर्ता आता है। कर्ता क्या होता है? कर्ता का मतलब होता है हमारा ने। कर्ता का जो चिन्ह होता है वो होता है ने। इधर के इधर सारे चिन्ह लिखे हैं, इधर हमारे कारक के नाम लिखे हैं। दूसरा आता है हमारा कर्म। कर्म का जो चिन्ह है वो क्या है, को। थर्ड आता है करण। करण का है हमारा से और के द्वारा। फोर्थ आता है हमारा संप्रदान। संप्रदान का जो चिन्ह होता है को या फिर के लिए। फिर आता है पांचवा हमारा अपादान। अपादान का मतलब देखिए से, यहाँ पर भी से है और यहाँ पर भी से है। तो देखिए कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं, अभी हम डिटेल्स में पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इस से का क्या है, अलग होने के अर्थ में। फिर सिक्स्थ आता है संबंध। संबंध में हम लेंगे का, की, के, रा, री, रे।
सेवेंथ आता है हमारे पास अधिकरण। अधिकरण में में और पर। और लास्ट आता है हमारे पास एट संबोधन, जिसे हम कहेंगे हे या फिर अरे। तो इस तरीके से हमारे पास पूरे के पूरे कितने हो जाएँगे? ये आठ हो जाएँगे। तो हम इन आठों को क्या करेंगे? अभी डिटेल्स में आगे पढ़ते हैं। सबसे पहला आता है हमारा इसमें कर्ता कारक। तो इसके कर्ता का मतलब क्या होता है? करने वाला। मतलब जो भी काम कर रहा होगा, जिसके द्वारा काम हो रहा होगा, वो क्या कहलाता है? हमारा कर्ता कहलाता है, जिसे इंग्लिश में आप सब्जेक्ट कहते हैं। शब्द के जिस रूप से क्रिया के करने वाले का बोध हो, उसे कर्ता कहते हैं। मतलब कुछ शब्द ऐसे होते हैं, उनका रूप ऐसा होता है कि उससे किस चीज़ का बोध होता है? क्रिया के करने वाले का। क्रिया के करने वाले का मतलब क्रिया कुछ ना कुछ काम हो रहा होगा और उस काम को कौन कर रहा होगा, उसका बोध होता है। उसे क्या कहते हैं? हम कर्ता कहते हैं। तो जो क्रिया होगी वो कर्ता ही तो करेगा, कोई और तो नहीं करेगा आके। तो क्रिया के करने वाले का बोध हो उसे हम कर्ता कहते हैं। कर्ता की विभक्ति कौन सी होती है? अभी हमने ऊपर पढ़ी थी कौन सी नहीं होती है इसकी विभक्ति। तो आपको सभी कारकों की विभक्तियों को याद करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में। जैसे एग्जाम्पल में क्या है, सुधा ने लेख लिखा। तो देखिए यहाँ पे लेख लिखा ना, लिखा है, और किसने लिखा है? सुधा ने लिखा है। तो क्रिया के करने वाले का बोध हो रहा है ना, क्रिया मतलब लिखना, कौन लिख रहा है यहाँ पर? सुधा लिख रहा है। तो इन दोनों को संबंध किस शब्द ने बताया हमारा? कौन सा ऐसा चिन्ह है जिससे इन दोनों के बीच में संबंध स्थापित किया है? तो वो चिन्ह हमारा कौन सा है यहाँ पर? ने। तो ने हमारा वो चिन्ह है जो सुधा और लिखने के बीच में संबंध स्थापित कर रहा है। तो ये हमारा कौन सा हो गया? कर्ता कारक हो गया। तो इस तरीके से आपको इसका चिन्ह याद रखना है। इसके बाद इसका एक और एग्जाम्पल है, श्याम ने मिठाई खाई। तो यहाँ पर क्रिया क्या है? खाना, खाई। और खाई किसने है? श्याम ने खाई है। इसका मतलब क्रिया का सीधा संबंध किससे है? कर्ता से है। तो शब्द के जिस रूप से क्रिया के करने वाले का बोध हो उसे कर्ता कहते हैं। तो क्रिया को कौन कर रहा है? श्याम कर रहा है। और श्याम हमारा क्या होता है यहाँ पर? कर्ता कारक है। तो इसलिए इनका चिन्ह हमने यहाँ पे क्या लगाया है? नहीं लगाया है। अगर आपको कर्ता कारक का चिन्ह याद होगा कि कर्ता कारक का चिन्ह नहीं होता है, तो आप सेंटेंस देख के सीधे सीधे पहचान लेंगे कि ये कौन सा कारक है, इसमें कर्ता कारक है। इसलिए चिन्ह याद करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा दूसरा आता है कर्म कारक। कर्म कारक में देखिए नाम क्या है? कर्म। तो क्रिया का प्रभाव किस पर पड़ेगा? कर्म पर। जिस पर क्रिया का प्रभाव पड़े, ठीक है, क्रिया को जो करे वो होता है कर्ता, और क्रिया का प्रभाव जिस पर पड़ता है वो होता है हमारा कर्म। तो क्रिया का प्रभाव जिस पर पड़ेगा उसे कर्म कारक कहते हैं। इसकी विभक्ति याद रखिए, इसकी विभक्ति होती है को। तो आप सेंटेंस में को लिखा होगा तब भी पहचान लेंगे। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, आचार्य ने शिष्य को पढ़ाया।
अब देखिए, पढ़ाया तो किसने है? आचार्य ने। लेकिन किसको पढ़ाया है? जो क्रिया का प्रभाव है, वो किस पर पड़ेगा? वो कर्म पर पड़ेगा, क्योंकि शिष्य को पढ़ाया जा रहा है। तो अगर वो पढ़ेगा शिष्य तो अच्छे नंबर लेके आएगा, नहीं पढ़ेगा तो गंदे नंबर लेके आएगा। इसका मतलब जो क्रिया है पढ़ाने की, वो किस पर प्रभाव डाल रही है? अपना पूरा पूरा शिष्य पर प्रभाव डाल रही है। और उस प्रभाव को कौन सा हमारा कारक चिन्ह जो हमारा स्थापित कर रहा है, वो कर रहा है हमारा को। तो इसलिए यहाँ पर देखिए ने भी आया है, को भी आया है, आचार्य ने पढ़ाया तो वहाँ पर तो आचार्य करता है, लेकिन प्रभाव किस पे पड़ा है? शिष्य पर पड़ा है, इसलिए वो कौन सा कारक हुआ? कर्म कारक हुआ। माँ ने बच्चे को सुलाया, तो सुला कौन रही है? माँ। लेकिन सुलाने का प्रभाव तो बच्चे पर पड़ रहा है ना, क्योंकि माँ तो नहीं सो रही, सो तो बच्चा रहा है। अगर माँ किसी को सुला रही है, अगर माँ बच्चे को सुला रही है तो सोएगा कौन? बच्चा सोएगा। इसका मतलब क्रिया का प्रभाव सीधे सीधे कर्म पर ही पड़ रहा है, तो इसलिए यहाँ पर क्या है? हमारा कर्म कारक है। आगे देखते हैं हम इसमें क्या बोला है। इसमें एक नोट है, देखिए कभी-कभी वाक्यों में को को लेकर भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, इसलिए नियम का प्रयोग करते हैं। प्राय चेतन या जीवधारी पदार्थों के साथ को चिन्ह का प्रयोग करते हैं और अचेतन या निर्जीव के साथ इसका प्रयोग नहीं करते। जैसे देखिए, मोहन ने समाचार पत्र को पढ़ा, तो समाचार पत्र को पढ़ा, समाचार पत्र क्या है? एक अचेतन और निर्जीव है, तो इसके साथ हमें को का प्रयोग नहीं करना होता है, इसलिए यहाँ पर ये जो वाक्य है ये अशुद्ध वाक्य है। आपको ऐसे लिखना होगा, मोहन ने समाचार पत्र पढ़ा। तो देखिए मोहन पढ़ रहा है, क्या पढ़ रहा है? समाचार पत्र पढ़ रहा है। तो क्रिया का प्रभाव किस पे पड़ेगा? समाचार पत्र पर। तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, बस आपको ये याद रखना है कि आप इसको, इसका जो प्रयोग है ना वो नियम के अनुसार करिए कि जो को का प्रयोग है वो सिर्फ किसके साथ होगा? जीवधारियों के साथ। चेतन, चेतन का मतलब जिसमें जीवन होता है, ठीक है। निर्जीव चीज़ों के साथ को का प्रयोग कभी नहीं किया जाता है, तो इसलिए यहाँ पर को का प्रयोग नहीं हुआ। नेक्स्ट आता है हमारा थर्ड करण कारक। करण कारक में क्या है? कर्ता जिस साधन से क्रिया करता है उसे करण कारक कहते हैं। मतलब कर्ता जो है वो क्रिया को करने के लिए कुछ ना कुछ साधन का प्रयोग कर रहा होगा, तो वो करण कारक है। इसकी विभक्ति याद रखिए, इसकी विभक्ति क्या होती है? से होती है। बहुत ज़रूरी है विभक्ति याद करना, मैं बार बार वही आपसे बोल रही हूँ, विभक्ति याद करिएगा। जैसे वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, तो देखिए यहाँ पर कर्ता कौन है? वह। वह का मतलब कोई भी हो सकता है, ठीक है। वह कुछ साधन का प्रयोग कर रहा है। किसका प्रयोग कर रहा है? कुल्हाड़ी का प्रयोग कर रहा है। और किस, क्या करने के लिए? वृक्ष को काटने के लिए। इसका मतलब वो क्रिया को करने के लिए कुछ ना कुछ साधन का प्रयोग कर रहा है। तो डेफिनेशन भी यही थी कि कर्ता जिस साधन से क्रिया करता है, तो किस साधन से क्रिया कर रहा है? वो कुल्हाड़ी से कर रहा है। तो जिससे काम होगा वो क्या होगा? करण कारक होगा। महिमा पेन से पत्र लिखती है। तो यहाँ पर हमारी कर्ता कौन हुई? महिमा। क्रिया क्या हुई? लिखना। और किस चीज़ से लिख रही है? वो पेन से लिख रही है। इसका मतलब क्रिया को करने के लिए वो फिर से साधन का यूज़ किया जा रहा है। तो साधन क्या है यहाँ पर हमारा? पेन। तो हमारा जो से लगेगा यहाँ पर ये, वो किसे प्रेजेंट करेगा? करण कारक को। तो आपको याद रखना है कि करण कारक का जो चिन्ह होता है वो से होता है, और से का मतलब क्या है कि कर्ता जिस साधन से क्रिया करता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। आगे हम देखते हैं इसमें और आगे कौन सा आएगा। इसके बाद आता है हमारा संप्रदान। संप्रदान कारक में क्या बोला गया है? कर्ता द्वारा जिसके लिए कुछ किया जाए अथवा दिया जाए उसे संप्रदान कहती हैं। देखिए आप इसको थोड़ा सा ना इसी से रिलेट करिए। संप्रदान इसका मतलब दान करना, दान करना मतलब किसी को कुछ देना। तो इसका मतलब जो करता है हमारा वो अगर किसी के लिए कुछ करेगा, ठीक है, या फिर कुछ उसको देगा, तो उसे क्या कहेंगे हम? संप्रदान कहेंगे। और इसकी विभक्ति जो चिन्ह होते हैं वो होते हैं को, और दूसरा होता है के लिए। तो देखिए पहले वाले को में और इस को में कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ पर हमारा जो को है वो किसी के लिए कुछ करना, किसी के लिए कुछ काम से करने से मतलब है, ठीक है। तो जैसे एग्जाम्पल है, हरि मोहन को रुपए देता है, इसका मतलब जो करता है वो क्या कर रहा है? किसी के लिए कुछ काम कर रहा है। किसके लिए? मोहन के लिए काम कर रहा है। मोहन को क्या कर रहा है? वो रुपए दे रहा है। तो इसलिए देखिए यहाँ पर कर्ता के द्वारा किसी के लिए कुछ काम किया जा रहा है। माँ ने बच्चों को खिलौने खरीदे, ठीक है। यहाँ पर देखिए खिलौने खरीदने का प्रभाव नहीं पड़ रहा है, माँ जो है वो बच्चों को कुछ ना कुछ दे रही है। अगर यहाँ पर क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़ता तो ये कर्म कारक कहलाता, क्योंकि कर्म कारक का चिन्ह भी क्या होता है? को होता है। लेकिन अगर को इस चीज़ के लिए दिखाया जाए कि कोई जो करता है वो किसी को कुछ दे रहा हो, तो वहाँ पर हम क्या लगाएंगे? सिर्फ और सिर्फ संप्रदान कारक लगाएंगे। तो माँ जो है वो यहाँ पर बच्चों को खिलौना क्या कर रही है? खरीद के दे रही है ना। इसका मतलब वो कर्ता जो है वो किसी के लिए कुछ कर रहा है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? सीधे सीधे हमारा संप्रदान कारक बनेगा ये। उसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट अपादान कारक। जिस संज्ञा से अलग होने का भाव प्रकट हो उसे अपादान कारक कहते हैं। मतलब देखिए यहाँ पर आपको क्या होगा ना, अलग होने का भाव प्रकट होगा। अभी एग्जाम्पल में समझ में आ जाएगा। इसकी विभक्ति भी से होती है। से जो विभक्ति थी हमारी किसकी थी? करण की भी थी।
ठीक है, कर्ता ने कर्म को करण से, लेकिन वहाँ पर जो से था वो क्या हो रहा था कि अगर आप किसी साधन का यूज़ कर रहे हो क्रिया करने के लिए, ठीक है, वो वो वाला से था। यहाँ पर से का मतलब क्या है, अलग होने के अर्थ से है। जैसे पेड़ से पत्ते गिरे, तो अब देखिए, सॉरी, वृक्ष से पत्ते गिरे, तो वृक्ष से जो पत्ते हैं वो टूटकर गिर रहे हैं, इसका मतलब वो उससे क्या हो रहे हैं, अलग हो रहे हैं। तो यहाँ पर अलग होने का भाव है, यहाँ पर किसी साधन का आप इस्तेमाल नहीं कर रहे हो, इसलिए यहाँ पर जो करण हमारा करण कारक होगा वो नहीं आएगा। तो यही चीज़ दोनों में अंतर है। जो अपादान कारक होगा उसका जो मीनिंग आएगा वो किससे आएगा, अलग होने से मीनिंग आएगा। तो अगर वृक्ष से पत्ते गिरे, या फिर आप ये निक-, ये लिख, अगर एक और एग्जाम्पल मैं दूँ इसी के लिए कि गंगा गंगोत्री से निकलती है, इसका मतलब क्या है, गंगा जो है वो गंगोत्री से निकलकर वहाँ से तो अलग हो रही है ना, तो वहाँ पर जो से आएगा वो किसके लिए आएगा, अपादान कारक के लिए आएगा। एक नोट भी है यहाँ पर, पढ़ते हैं इसमें, जिन शब्दों से तुलना करने, भय करने, लजाने और गिरने या कहीं से उतरने का बोध हो, वहाँ भी अपादान कारक होता है। जैसे उतरने का मतलब है आप सीढ़ी से उतर रहे हो, सीढ़ी पे से उतर रहे हो ना, तो वहाँ पर भी क्या होगा, देखिए आप ऊपर वाली सीढ़ी पे और आप लास्ट वाली सीढ़ी पे आ रहे हो, इसका मतलब आप उस सीढ़ी से अलग होकर ही तो आ रहे हैं। तो इसलिए आप ये भी याद रखिए कि अपादान कारक में सीधे सीधे क्या मतलब है, अलग होने का बोध है। जो हमने अभी पढ़ा था कि तुलना का बोध होता है इससे, जैसे रचना पूनम से अच्छी है, इसका मतलब आप यहाँ पे रचना की तुलना पूनम से कर रहे हो। भय का बोध भी हमारा ये अपादान कारक होता है। राधा छिपकली से डरती है, तो यहाँ पर भी जो सी आएगा वो अपादान कारक होगा। लज्जा का बोध भी इसमें आता है, जैसे शीला मोहन से लजाती है, तो ये भी अपादान कारक। गिरने का बोध, राहुल छत से गिर गया, तो यहाँ पे अपादान कारक। उतरने का बोध, लता छत से उतर रही है, तो ये सारे के सारे भी हमारे कौन से होते हैं, अपादान कारक होते हैं। नेक्स्ट आता है इसके बाद संबंध कारक। संबंध में देखिए संबंध का पता चल रहा होगा क्योंकि नाम में वही संबंध आ रहा है। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से एक वस्तु का दूसरी से परस्पर संबंध हो, मतलब आप एक वस्तु का दूसरी से क्या बता रही हो, रिलेशन बता रही हूँ, उसे संबंध कारक कहते हैं। इसकी विभक्ति क्या क्या होती है, का, की, के, रा, री, रे। जैसे एग्जाम्पल क्या है, राधा की माताजी आई हैं, इसका मतलब देखिए यहाँ पर राधा जो है, राधा का संबंध क्या है, उसकी माता जी के साथ है। तुम्हारी पुस्तक कहाँ है, तो तुम्हारी मतलब यहाँ पर क्या आया है, जिसके बारे में भी बात कर रहे हैं उसका संबंध हम क्या कह रहे हैं, उसकी पुस्तक से बता रहे हैं ना, तभी तो हम क्या कह रहे हैं कि तुम्हारी पुस्तक कहाँ है, जो भी उसकी पुस्तक होगी उसका संबंध उसकी पुस्तक से बताया जा रहा है। तो अगर एक वस्तु का दूसरी वस्तु से संबंध बताए, देखिए वो वस्तु निर्जीव भी हो सकती है या सजीव भी हो सकती है, बस आपको क्या है यहाँ पर संबंध होना चाहिए। तो वहाँ पर क्या होगा, संबंध बोधक होगा। उसके बाद आता है हमारा सेवेंथ अधिकरण कारक। संज्ञा के जिस रूप से क्रिया के होने या आधार का स्थान पता चले उसे अधिकरण कहते हैं। इसकी विभक्ति क्या है हमारी, में और पर है। इसका मतलब आपका क्या मतलब है, संज्ञा के जिस रूप से क्रिया के होने, मतलब वो क्रिया क्या है, संज्ञा के जिस रूप क्रिया जो हो रही होगी वो कहाँ पे हो रही होगी। जैसे तोता जो है वो आकाश में उड़ रहा है, तो उड़ने की क्रिया हो रही है, लेकिन कहाँ पे हो रही है, क्रिया का आधार का स्थान तो पता चले, और कहाँ हो रही है, आकाश में हो रही है। इसलिए यहाँ पर देखिए में आया है और में क्या होगा, हमारा अधिकरण कारक हो जाएगा। आगे एग्जाम्पल, पक्षी डाल पर बैठा है, तो पक्षी जो है वो बैठा है, क्रिया क्या हो रही है हमारी, बैठने की क्रिया हो रही है, लेकिन उसका स्थान, जहाँ भी स्थान के बारे में बात होगी, स्थान बताया जाएगा, वहाँ पर अधिकरण कारक होगा। तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, डाल पर बैठा है, तो जो पर आया है वो किसके लिए आया है, अधिकरण कारक के लिए आया है। इसके बाद देखिए हमारा लास्ट आता है संबोधन। जिस शब्द से किसी को पुकारने या संबोधन देने का भाव प्रकट हो उसे हम क्या कहते हैं, संबोधन कारक कहते हैं। इसकी विभक्ति कोई नहीं होती, इसे प्रकट करने के लिए हे, अरे, रे आदि शब्दों का प्रयोग होता है। संबोधन का अर्थ ही ये होता है कि किसी को पुकारना। अगर आप किसी को पुकार रहे हैं तो उसके लिए जो भी शब्द यूज़ करें, कोई पर्टिकुलर्स की विभक्ति नहीं है, आप किसी को पुकारने के लिए जो भी शब्द यूज़ करेंगे वो संबोधन में आएगा। जैसे नोट में क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, संबोधन कारक के साथ सदा संबोधन चिन्ह का प्रयोग होता है। तो ये देखिए, ये पहचानना बहुत आसान है। अगर संबोधन बोध संबोधन कारक होगा तो उसके साथ संबोधन चिन्ह लगा होगा। इसका प्रयोग संज्ञा शब्दों से पूर्व होता है। जैसे हे राम तेरी लीला अपरंपार है, इसका मतलब आप किसको संबोधन कर रहे हो, किसी को पुकार रहे हो, आप क्या कर रहे हो, राम को पुकार रहे हो। तो उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या लगाया है, ये संबोधन चिन्ह भी लगा है। अरे तुम्हारी पुस्तक कहाँ है, तो आप किसी को बोल रहे हो, किसी को पुकार रहे हो और उससे बोल रहे हो कि अरे तुम्हारी पुस्तक कहाँ गई, तो उसके बाद भी क्या लगा है यहाँ पर, संबोधन चिन्ह। हे शिष्य अपना पाठ याद करो, तो यहाँ पर क्या कर रहे हो आप, शिष्य को पुकार कर उससे कह रहे हो कि शिष्य तुम अपना पाठ याद करो। तो यहाँ पे भी क्या लगा है, संबोधन चिन्ह लगा है। तो जहाँ पर भी संबोधन चिन्ह लगा हो वहाँ भी पहचान सकते हैं आप, और डायरेक्टली आप ऐसे भी पहचान सकते हैं। अगर आप किसी को क्या कर रहे हो, पुकार रहे हो, तो वहाँ पर भी हमारा क्या होगा, संबंध बोधन कारक बन। तो यहाँ पर हमारा कारक का चैप्टर कंप्लीट होता है। कोई प्रॉब्लम हो तो ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में आगे का चैप्टर स्टार्ट करेंगे।